गुड मॉनिंग स्टुटेंट मैं दीपक रस्ताओगी भारत कृष्णया वाल विद्यामंदर इंटर कॉलेज में अगाउंट्स के प्रभक्ता के पतपर हूँ मैं आज आप लोगों को ऑनलाइन क्लासिस के अंतरगत बही काता में साजेदारी फ़नाने वाला हूँ साजेदारी के इंतरगध मैं आपको बताऊगो सबसे पहले साजेदारी का आश्यर और तीरी स्टैप बए्स्टैप न टौपिक पर पहुंचूँआँ तो शुरुवात करते हैं सबसे पहले साजेदारी से आश्यर अकि लिए मैने कि वह एक इन लाइन लिए है और इसके केंद्री करन लियाजा साज़दारी विकेंद्रे साधनों का केंद्री करन है अर्थात भिन्न भिन्न योगताओ वाले व्यक्ति जिनके अंदर अलग-अलग तरीकी कॉलिटी होती है बट वो अपनी किसी ना किसी कमजोरी के वेशे वैपार नहीं कर पा रहे हैं ऐसे व्यक्तियों को जोड़कर जब कारोबार किया जाता है तो वो साज़दारी कहलाती है जैसे मैं बोलता हूँ किसी व्यक्ति के पास कोशल होता है किंतु पैसा नहीं होता किसी यह जहां इन भिन भिन योगताओं वाले व्यक्तियों को मिला कर जब एक संगठन तयार किया जाता है और उनके वीच जब कार्य किया जाता है तो उसे हम साज़ेदारी कहते हैं। यह तो आगई एक वर्वल टॉकिंग की बात जो मैं आपको समझाने के लिए बताई। अब आते हैं किताब की लेंगउज से क्या साज़ेदारी दो या दो से अधिक व्यक्तियों का एक ऐसा संगठन है जो भिन भिन योगताओं के होते हैं और मिलकर लाप कमाने के लिए आपस में शामिल होते हैं। वो साज़ेदारी कहलाती है तो मैं समझता हूँ ये बात आपकी सब की समझ में आ गई। यह partnership firm अपने साथ में कुछ लोगों को अत्रिक्त लोगों को और जोड़ती हैं जिने कहते हैं साजेदार ऐसे में जब कभी साजेदारी firm के अंदर नए साजेदार का प्रवेश होता है यानि admission of a new partner तब उस समय पर किस तरीके से वर्क होता है आज हम लोग उस चीज को भी जानेंगे नए साजेदार का प्रवेश आज मैं आप लोगों को पता हुआ किसी भी साजेदारी के अंतरगत जब एक नए साज़ेदार का साज़ेदारी में प्रवेश होगा तो वो अपनी साज़ेदारी में दो चीजेए फर्म में अवश्य रूप से लाएगा नमबर एक पूझी जिसे हम इंग्लिश में जानते हैं चापिटल बोलते हैं और दूसी चीज लाएगा ख्याती जिसे इंग्लिश में हम लोग गुडविल बोलते हैं ये दो चीजे वो व्यक्ति फर्म के अंदर अपने साथ ले करके आता है यदि हम बात करते हैं पूंजी की तो पूंजी को मैं डिफाइन करता हूं किसी भी व्यक्ति द्वारा व्यपा पूंजी और दूसरा ख्याती तो यहां पर हमने इन दोनों चीजों को जाना अब व्यक्ति जब फर्म में प्रवेश करेगा अपने साथ दो चीजे ले करके आएगा तो डिफिनेटली वह हमसे कुछ न कुछ एक्सपक्ट करेगा उमीदे रखेगा क्या हाँ वो हमसे लाब की उमीद करेगा वो कि जो भी business करोगे उसमें जो profit होगा वो तुम मुझे दो मुझे भी उसमें से कुछ हिस्सा दो लिहाजा ऐसे में जो वो हिस्सा आप उसमें share करेंगे बाटेंगे उसके लिए अब शक्ता पड़ती है साजेदारों के बीच लाब विवाजन अनुपात की बस आज ही हम उस वि केते हैं लाब विवाजन अनुपात तो बच्चो आज हमारा point शुरू होता है लाब विवाजन अनुपात का आज मैं आप लोगों को बताऊंगा साजेदारों के बीच लाब का विवाजन किस तरीके से किया जाएगा और क्यों किया जाता है मैंने अभी बताया था थोड़ अब कल को आगे नया partner भी तो उसे भी उसका हिस्सा मिलेगा लिए जो हिस्सा जो इसका देंगे तो वो किस तरीके से बाटेंगे उसी को calculate करने के लिए हम आज सीखेंगे लाब विवाजन पात लेकिन मैं इसको आपको समझाऊंगा दो examples के माध्यम से ठीक है तो मैं पहला example मैं बता रहा हूँ आपको बहुत ध्यान से सुनिएगा example one a b tatha c एक फर्म में तीन अनुपाद दो के साजेदार है थोड़ा था तो question मैं दुबारा से एक बाल लेता हूँ थ्यान से समझेगा a b एक फर्म में तीन अनुपाद दो के साजेदार है वे c को एक बटा तीन भाग का साजेदार बनाने का निश्चे करते हैं c के प्रवेश के पश्चात नए लाब अनुपाद की गड़ना कीजिए ठीक अब आप देखते हैं इसका solution बहुत ध्यान से समझेगे मैं एक बार ध्यान से रिपीट करता हूँ कोशन दो को करते समय एक चीज में छोटी सी बता हूँआ तीन प्लस दो बरावर पांच यानि अनुपात की योग के ताया पांच इस अनुपात की योग को लीजिए इनके बटों में लगा दीजिए यानि तीन बटे पांच और दो बटे पांच तो यह इनकी फ्रेक्शन बन इनके नए उनुपात को पूछ रहा है तो याद रखिए एक मैथमेटिक्स का पॉइंट में बताता हूँ जब कभी संख्या है प्रतिशत में दी होती है तो पूरांग 100 माना जाता है जब कभी संख्या है प्रतिशत में दी हो तो पूरांग 100 माना जाता है लेकिन जब कभी संक्या है फ्रेक्शन में हो यानि बटों में हो तो ऐसे में पूरा को एक रुपिया माना जाता है यानि कि यहां कर लेंगे माना चलिए हिंदी में लिख दो हूँ फर्म का कुल लाब बराबर एक रुपिया ठीक है माना फर्म का कुल राब एक रुपिया है तो उसने कहा यदी हम वो कहें है रिमें रेशो रिमें भी बचा हुआ भाग तो हम कहेंगे माना हमने एक रुपिय में से C का हिस्सा माइनस कर दिया 1 माइनस C का पाइट तो हमारा रिमेन रेशो यानि बचा हुआ हिस्सा निकल के आ जाएगा कैसे 1 माइनस 1 बाई 3 is equal to 2 बाई 3 यह जो 2 बटे 3 भाग निकल के आया वो C को हटाने के बाद A और B का ही तो होगा अगर फर्म एक रुपय का लाब कमाती है तो वो एक रुपया वो A, B और C तीनों में तो बटेगी अब यहां पर mathematically content use कर रहा हूँ कि अगर एक रुपय में से A और B इन दोनों को minus कर दोगे तो C आ जाएगा और यदि एक रुपय में से C को minus कर दोगे तो A और B निकल किया जाएगे यह तो नियम होते हैं इसी चीज को हम यहां follow को ले रहे हैं तो 1 minus 1 by 3 is equal to 2 by 3 तो 2 by 3 तो 2 by 3 तो 2 by 3 हिस्सा आ गया इसलिए A's new profit ratio इस एक पर 2 2 by 3 को लो और A का रेशो है 3 by 5 मैं बाइट दो और इसी तरीके से 20 new profit ratio is equal to 2 by 3 यानि यह लीजे और B के अनुपात में 2 by 5 में बाइट दीजे कोई नंबर किसी से कट नहीं करना cross multiply कर दीजे प्रापर multiply कर दीजे 2, 3, 6 और 3 पंजे 15 2, 4, 5, 3, 15 अब A और B हमारा मिल चुका है फिर तुबारा हमाई पहुच जाईए जब A और B मिल चुका है तो C निकाल लेंगे इसलिए C is new profit ratio is equal to 1 minus bracket A का ratio plus B का ratio अब यहाँ पर मैं एक tricky point बताता हूँ कुछ नहीं करना calculation आपने सिर्फ nominator वाली value जो ऊपर की value होती है इने जोड़ना है 6 और 4, 10 इस 10 को लीजे जो denominator की नीचे वाली value है किती है 15 उस पे से गटा दीजे 15 पे से 10 गटाएंगे तो 5 बटे 15 इसलिए A is to B is to C is equal to 6, 4 और 5 इस हार answer ठीक ओके students अब पिछले example से हट के अब मैं थोड़ा सा point change कर रहा हूँ एक दूसरा example आपको दे रहा हूँ जिसमें है A और B एक form में 3 और 2 के अबाद में साजेदार है वे C को 1 बटे 3 भाग का साजेदर बनाने का निश्य करते हैं C अपने हिस्से का 1 by 2 यानि आदा भाग A से तथा 6 B से प्राफ्ट करता है नया अनपाद गयाद कीजे मैं बता दूँ पिछले कोशन में और इस कोशन के अंदर इस line ने बहुत बड़ा twist ला दिया है चेंज ला दिया है वो line क्या कह रही है उसे हम ध्यान से समझते हैं उसके लिए मैं बहुत छोटा था एक्जामपल देता हूँ suppose ये आपके पास एक bench है ठीक है बहुत ध्यान से समझीएगा इस bench पर एक जगा A बैठा हुआ है और एक जगा बीचने के अपना concept लगाया इतनी दिर में उन्हें सी आता हुआ दिखा उन्होंने सोचा कि सी जिस चीज का कारोबर कर रहा है वो related to us यानि हम से संबंदित है अगर सी की चीज बिगेगी तो automatically हमारी चीज बिगनी शुरू हो जाएगी तो उन्होंने क्या करा फट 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 C को बलाया और अपने बरावर में एक प्लेज दिया बोले चल तू यहां आगे बैढ़िजा अभी तो हमने वो टेक लिया था वो अला concept लिया था उसमें किसी को कोई परशानी नहीं ना A को न B को C आया और उसे जगा दी उसे बठाल दिया बट आज हम लोग इस पॉइंट को इस पॉइंट को डिस्क्रस कर रहे हैं यह थोड़ा सा अलाग है इसमें क्या difference है वो मैं आपको बताता हूँ यहां पर हमारे पास side में place नहीं है यह मैं example इस तरीके से दे रहा हूँ कि topic का step आपको clear हो जाए ठीक है इसे B practical मत समझ के चलिएगा कभी बिल्कुर यह सोचें तो इसलिए मैं आपको बता दू A और B एक proper place पे बैठे हुए हैं उन्हें C को बैठालना है और उसको जगा देनी है लेकिन मजबूरी यह है B के बरावर में भी और A के बरावर में भी कहीं जगा नहीं है अब वो क्या करेंगे और उन्हें पता है कि अगर C आएगा तो कारोबार दू न हो जाएगा क्यों C जिस product में deal करता है वो product हमारे दोनों के product को मिला करके चलता है है ना तो बढ़ाना भी ज़रूरी है क्योंकि हम अपने कारोबार को बढ़ाना है तो इसलिए उन्हें उन्हें क्या करा आपस में shelter adjustment किया क्या कुछ जगा A ने छोड़ दी और कुछ जगा B ने छोड़ दी तो जितनी जगा छोड़ी उस जगा पर आगे सी भाई सब बैढ़ गाए मिल की जगा तो ऐसे में जितनी जगा A ने छोड़ी वो A के द्वारा किया गया sacrifice है sacrifice को हिंदी में बोलते है त्याग A ने अपना हिस्सा जितना छोड़ दिया उसे A का त्याग एंगे और जितना B ने छोड़ दिया उसे उसका sacrifice या त्याग कहा जाएगा तो जितने हिस्सा छोड़ा sacrifice के लिए वो तो हम लोग अभी सीखेंगे और लेकिन अभी हम लोग जो समझ रहे हैं वो ये कि इस condition में numerical के point को किस तरीके से solve किया जाएगा तो देखो यहाँ पर भी sacrifice दिया है C ने अपने इससे का आदा भाग A से लिया और अपने इससे का आदा बच्चा हुआ वाला वो B से ले रहा है तो A और B अपने इससे में से कुछ तो छोड़ ला है ना कोई sacrifice है कैसे करेंगे आईए देखते है solution A और B एक फर में 3 और 2 के partner है rationality आपको मैं सिखा चुक हूँ 3 बड़े 5 और 2 बड़े 5 अनुपाती है योग से उन्होंने C को enroll करा 1 by 3 के लिए बिल्कुल ठीक C अपने हिससे में से कुछ भाग A से और कुछ भाग B से प्राफ्ट करता है क्या मतलब वो अपने हिससे का आधा अपना हिससा है 1 बड़े 3 और आधा है 1 by 2 ये तो वो A से ले रहा है यानिकी 1 बड़े 6 अब बाकी का आधा वो ही बात हो गई ये वो B से ले रहा है तो आधा A से ले लिया और आधा B से ले लिया तो A और B की में से इतना पाइट कम हो जाएगा तो definitely इसके आधार पर अब आगे बढ़ते हैं इसलिए A's new profit ratio is equal to A पर पुराना नुपाद था 3 बड़े 5 और देखेता दिया उसने 1 by 6 1 बड़े 6 तो solve कर लीजे LCM line के लो कर लीजे बलकी नीचे बिता देता हूँ LCM 6 बड़े 30 5 शेंग 30 और 6 तिया 18 अब 5 एकम 5 18 में से 5 गड़ा तो 13 बड़े 30 इसी तरीके से B's new profit ratio is equal to B का नुपाद था 2 बड़े 5 माइनस देखेता दिया उसने भी 1 बड़े 6 दिया है अब ये ज़रूरी नहीं है कि यहां मैंने बता दिया आजह दा आजह है तो आगे भी subject आजह ही लेरा ऐसा कुछ नहीं है यह बडल भी सकते है नहीं हो सप्टा है कि 60-40 ratio में लेते हैं हो सकता है हो कि 70% x अलेता है 30% x लेता है हो सकता है 1 बड़े 4 औ Sum कुछ भी करता है तो इसके लिए आपको प्रिपेर करके रहना है अपने आपको तो अब आप देखिए माइनस कर लेते हैं एलसी हम वही तीस आएगा शेह दुनी बारा पांच एकम पांच साथ बते तीस अब हमारे पास एक भी शेर आगिया बीक भी आगिया नाव गेटर इन C's New Profit Ratio is equal to 1 minus वही पुराना फंडा एक अनुपात 13 बते तीस और B कर 7 बते तीस 13 और 7 बते तीस 13 और 7 बीस है ना मैंने क्या कहा था अपर हेट्स को जोड़ दीजे 13 और 7 बीस और डेनॉमिनेटर में से घड़ा दो कितना बच गिया 10 बते तीस इसलिए A, B, C is equal to 13, 7, 10 ठीक ये थे हमारे कंसेटिंग पॉइंट जो आप लोग की समझ में आए होंगे अशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा इसके साथ इससाथ मैं आप लोग को जो पीडियाप भेजूँगा उसके अंदर इसी से रिलेटेड तीन एक्सरसाइज भी दे रह कीजिए आपसा जैसे भी सॉल्फ हो आपसे सॉल्फ करिए और अगर आपको सही से समझ में आता है और आप मेहनत करेंगे तो मैं आपको इसका एक आंसर चेकिंग टिक भी बताऊंगा अभी नहीं बता रहा है ठीक है ना थोड़ी मेहनत आप लोग करेंगे उसके बाद मैं नुत कर रहा है कि उसके रेसंगाए नहीं हा थी जहीं एक रलग है धन्क्यू